देखिए, सबसे पहले गॉस थ्योरम को शुरू करने के पहले उनके खानदान के कुछ लोग हैं, उनकी जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले आता है एरिया। जरा समझने की कोशिश करिएगा, मैं कुछ बताना चाहता हूं। ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है, ठीक है, और इसमें एक कोई सरफेस, थोड़ा और गहरा बना दीजिए, थोड़ा डेंस बना दीजिए, और इसमें एक सरफेस ऐसे रखा हुआ है। जरा बताइए सरफेस से कितनी इलेक्ट्रिक लाइंस गुजर रही हैं, काउंट करके बता। One two three four five lines, ठीक है। इसका एरिया ए है। अच्छा, अब हमने इस सरफेस को, इस एरिया को से टिल्ट टेढ़ा कर दिया, ऐसे ऐसे कर दिया थोड़ा सा। क्या इस सरफेस का एरिया चेंज हो गया? नहीं, वो बनने में अलग की बात है। ये एक सरफेस था, ऐसे रखा है, अब हमने टेढ़ा कर दिया, क्या इसका एरिया चेंज हो गया? क्या इस ये इलेक्ट्रिक फील्ड के बाहर आ गया? इलेक्ट्रिक लाइंस कितनी गुजर रही है इससे? फोर, चेंज हो गई है ना, ठीक है। अब मैंने जरा इस सरफेस को तिबारा देखिएगा। अब मैंने इस सरफेस को ऐसे रख दिया, ऐसे रख दिया, ऐसे, उतना ही एरिया है। क्या ये इलेक्ट्रिक फील्ड के बाहर आ गया? नहीं आया ना। इलेक्ट्रिक लाइंस कितनी गुजर रही हैं? क्या हो गया, क्या हो रहा है ये कि अगर इलेक्ट्रिक जो एरिया है उसकी डायरेक्शन चेंज कर रहे हैं तो number of electric lines passing through this area is changing. और कोई चीज डायरेक्शन चेंज होने से अगर उसमें कुछ वैल्यू चेंज होती है उसको हम क्या कहते हैं, स्केलर क्वांटिटी या vector क्वांटिटी। तो सबसे पहली चीज बताना चाहते हैं कि area is a vector quantity, area vector. हम पहले area vector बताते, फिर एरिया को vector प्रूफ करते। उसके पहले हमने एरिया को vector प्रूफ कर दिया। हमने देख लिया कि इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर ही हम हैं और डायरेक्शन अगर चेंज कर दी तो उसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रिक लाइंस उससे जो गुजर रही हैं वो चेंज हो गई। तो इससे सिद्ध हो गया कि area is a vector quantity. तो ये area vector क्वांटिटी होती, बात समझ में आ गई। मैंने साइंटिफिक मेथड से इसमें प्रूफ किया है area is a vector quantity, ठीक है। अब जरा समझिएगा, तो सबसे पहले area vector, area vector होता क्या है? देखिए आपको याद होगा एलेवेंथ क्लास, एलेवेंथ की बातें करते हैं तो लोग पसीने निकलने लगते हैं, फिर एलेवेंथ में आ गए। थोड़ा vector में आप आगे भी पढ़ेंगे कि अगर किसी पैरेललोग्राम का एरिया निकालना है और पैरेललोग्राम की साइड्स हैं ए और बी, तो उसका एरिया निकालने का फॉर्मूला होता है ए क्रॉस बी। छोड़िए, आते हैं ट्रायंगल में। हमको ट्रायंगल में पढ़ाया गया है क्लास टेंथ में, चलिए वहां से हम शुरू करते हैं। अगर एक साइड ए हो और एक साइड बी हो और उसके बीच एंगल थीटा हो, तो इसके एरिया का फॉर्मूला होता है half A B sine theta. ये तो आप जानते हैं ना, vector की हम बात नहीं कर रहे हैं, हम फार्मूले की बात कर रहे हैं। जहां हीरोन्स फार्मूला और बहुत सारे फार्मूले आपने पढ़े होंगे, वहां पर एरिया ऑफ ट्रायंगल का फार्मूला पढ़ा है half A B sine theta. और ए बी साइन थीटा को vector मेथड से ए क्रॉस बी लिखा जा सकता है, यानी area is a vector quantity can be written as A cross B. और ए क्रॉस बी की डायरेक्शन क्या होती है? अगर ए की तरफ आप अपनी हथेली को करिए, बी की तरफ उंगली मोड़िए, तो जो आपका अंगूठा होता है वो डायरेक्शन ऑफ area vector बताता है। यानी area vector की डायरेक्शन क्या होगी? किसी सरफेस के नॉर्मली आउटवर्ड डायरेक्शन में, किसी सरफेस के नॉर्मली आउटवर्ड डायरेक्शन में ये area vector की डायरेक्शन होती है। तो जब हमसे कहा जाए area vector तो हम कैसे लिखेंगे? ये सब समझाने के लिए आपको यहां पर नोट्स में नहीं समझाना है, लिखना है कि ट्रायंगल एरिया होती है, हमने टेंथ में पढ़ा था, जहां हीरोन्स फॉर्मूला पढ़ा था, ये नहीं लिखना है। देखिए जैसे ये कोई सरफेस है तो इसका area vector इसके नॉर्मल लिखेंगे। अगर एरिया ए कैप लिख दें और इसका एरिया ए हो तो आप जानते हैं area vector divided by magnitude of area is equal to A cap. तो area vector हमेशा किसी सरफेस के नॉर्मल होता है, लेकिन ये देखने वाले पर डिपेंड करता है। कैसे? हम ऐसे देख रहे हैं अपनी हथेली, तो area vector हमारी हथेली के परपेंडिकुलर अपवर्ड होगा, और आप ऐसे देख रहे हो तो आपके हिसाब से नॉर्मल ये होगा। तो जिस सरफेस को जहां से हम देख रहे हैं उसके आउटवर्ड डायरेक्शन में उसका area vector आप लेंगे। बात समझ में आ गई? मतलब आउटवर्ड का मतलब यही नहीं होता जिस सरफेस को हम देख रहे हैं, मतलब अगर हमारे सामने आप बैठे हैं तो area vector ये होगा, और जो पीछे से देख रहा है area vector ये होगा, कोई देख नहीं डाला की बात है, area vector ये होगा, ये area vector ये होगा। जिस सरफेस को आप देखेंगे उस सरफेस के नॉर्मली आउटवर्ड डायरेक्शन में area vector होगा। तो सबसे पहली बात तो आ गई area is a vector quantity, ठीक। अच्छा, इसके बाद चूंकि ये गॉस थ्योरम का खानदान है, यहां से गॉस थ्योरम स्टार्ट होती है, उसका यूज होता है। इसके बाद दूसरी चीज, एक आता है solid angle. Solid angle. Once upon a time there was 11th class when there was a chapter of unit and measurement and there was supplementary units. याद है कि फंडामेंटल यूनिट पढ़ाई गई थी 7 और 2 सप्लीमेंट्री यूनिट थी, एंगल्स और solid Angle. तो solid Angle क्या होता है? एंगल एक प्लेन एंगल होता है, किसी सरफेस के द्वारा या किसी सर्कल के आर्क के द्वारा सेंटर पे जो एंगल बनता है उसको हम एंगल कहते थे, ठीक है। लेकिन किसी सरफेस के द्वारा जो एंगल बनता है उसको हम solid Angle कहते हैं। जरा समझिएगा, जैसे ये एक फुटबॉल है, आपने देखा होगा फुटबॉल में बहुत सारे पैचेस बने होते हैं छोटे-छोटे, वो जुड़े होते हैं। इसका ये पैच है और इसका एरिया डेल्टा ए है। तो इस सरफेस ने इसके सेंटर पे जो एंगल सबटेंड किया, कैसे? ये पूरा ऐसे एंगल बनाएँगे आप, तो इसको हम कहते हैं solid Angle, इसको ओमेगा से रिप्रेजेंट करते हैं। तो delta omega is equal to क्या होगा? डेल्टा ए, और इसका रेडियस आर है, delta A upon R square. ये solid Angle है। अभी मैं और समझा रहा हूं। वैसे तो इसकी कोई यूनिट नहीं होती है, लेकिन इसके लिए एक सप्लीमेंट्री यूनिट दी गई थी, जरा नाम बताइए क्या था उसका? स्टेरेडियन। स्टेरेडियन, ठीक है। दूसरी तरीके से समझिएगा, solid Angle का मतलब से कोई आपके सामने बहुत दिनों बाद आपने देखा कि बड़ी मोटी हो गई हो, कैसे मालूम आपको? अरे आप गलत सोच रही होंगी, मोटी हो गई को मोटा हो गया क्यों नहीं कहा, बड़े मोटे हो गए हो, कैसे मालूम हो गया आपको? उसके मुँह के द्वारा आपकी आँख पे जो एंगल बनाया गया वो इतना बड़ा था कि आपको लगा सामने वाला मोटा हो गया है। तो एंगल कैसे बनाएँगे आप? यहां से बहुत सारी लाइंस खींचेंगे और इन सभी लाइंस को यूं समझिए, यहां बहुत सारे धागे बांध दीजिए और इन सभी लाइंस को जाके ऐसे मिला दीजिए जी, तो उसको कहेंगे एंगल। ये टोटल जो एंगल सबटेंड हो रहा है आपके चेहरे पे उसको कहते हैं solid Angle. समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? तो किसी सरफेस के द्वारा जो एंगल सबटेंड होता है उसको हम solid Angle कहते हैं। अब जरा देखिए, हमारा मुंह आपकी आंख पे कुछ एंगल बना रहा है, हमने अपना मुंह ऐसे कर लिया तो एंगल थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। नहीं, एंगल चेंज हो जाएगा, मुंह का एरिया नहीं चेंज हो रहा है। जरा उसको समझने की कोशिश करिएगा। देखो ये एक सरफेस है, और इस सरफेस के बिल्कुल नॉर्मली हम बैठे हुए हैं। ये एक सरफेस है, बिल्कुल इसके नॉर्मली आप बैठे हुए हैं। इस सरफेस ने आपकी आंख पे कुछ एंगल बनाया, तो हमने क्या किया, यहां से बहुत सारी लाइंस खींची और इन सब लाइंस को एक जगह जाके मिला दिया, यानी ऐसे लाइंस आकर के एक जगह ऐसे मिल रही आकर के, तो यहां पर ये लाइंस मिल रही हैं आकर के, इसको हमने कहा डेल्टा ओमेगा। और अगर इसका एरिया ए है और रेडियस ये डिस्टेंस are है, तो delta omega is equal to delta A upon R square. हमने इस सरफेस के नॉर्मली उस एंगल को मेजर किया। अब जरा समझिएगा, हमने इस सरफेस को ऐसे थोड़ा टिल्ट कर दिया, ऐसे घुमा दिया, यानी सरफेस को ऐसे कर दिया। अब जो नॉर्मल ये था सरफेस का, वो नॉर्मल ऐसे हो गया और ये थीटा एंगल बनाएगा, ठीक है। तो क्या एरिया चेंज हो गया उसका? एरिया नहीं चेंज हुआ, केवल वो नॉर्मल से थीटा एंगल पे झुक गया। तो तब जो solid Angle लिया जाएगा वो आएगा delta A cos theta upon R square. ये बात समझ में आई? देखिए जरा ध्यान से, हमने पहले ये वाला एरिया लिया था, अब इसको हमने ऐसे टिल्ट कर दिया, घुमा दिया, तो इसका जो प्रोजेक्शन होगा इस डायरेक्शन में वो होगा डेल्टा ए कॉस थीटा। तो जहां पर डेल्टा ए इस्तेमाल कर रहे थे वहां हम इस्तेमाल करेंगे डेल्टा ए कॉस थीटा। बात समझ में आई? चिंता मत करिएगा, दूसरी तरीके समझा देंगे, समझ में आ जाएगा। अभी बढ़िया सा एग्जाम्पल मैं देता हूं, ये समझ में आ ही जाएगा। देखिए ध्यान से, इस किताब को मैं ऐसे देख रहा हूं, ये पूरी किताब, अरे नहीं दिख रही, अब दिख रही है। दे-, दिव्यांशी वाजपेयी, क्या इसका कुछ नेटवेट का प्रॉब्लम हो रहा क्या? बार बार लेफ्ट और ज्वाइन कर रही है। देखिए ये एक किताब है, कॉपी है, अलग की बात है, और इसको हम ऐसे देख रहे हैं और ये हमारी आंख पे कुछ एंगल सबटेंड कर रही है। जरा समझिएगा, अभी समझ में आपको बढ़िया तरीके से समझ में आ जाएगा। ये एक बुक थी, ऐसे ना करें, ये एक सरफेस था और यहां पर इसको ऐसे भी ना बनाएं, चलिए हम बताना चाहते हैं कि आपको बिल्कुल ये चीज क्लियर करना चाहते हैं, इसलिए हम बता रहे हैं। ये छोटी सी ऐसे बुक बना दी है, ये ऐसे रखी है, ऐसे ऐसे हम देख रहे हैं, तो ये थोड़ा पतली है इसलिए यहां दिखाई पड़ रही है। यहां पर हम बैठे हुए हैं, ठीक, और इसने हमारी आंख पे कुछ एंगल सबटेंड किया है। ये हमने पूरा एंगल लिया है, यानी कि हमने ये बुक ऐसे रखी हुई है ऐसे, और यहां देख रहे हैं तो हर तरफ से हमने लाइंस ऐसे लाके मिला दी है। और ये solid Angle है डेल्टा ओमेगा, ये solid Angle है डेल्टा ओमेगा, और इसका एरिया डेल्टा ए है, और ये डिस्टेंस इसकी मान लिया आर है, तो डेल्टा ओमेगा बराबर delta A upon R square. ये लॉजिक समझ में आया इतना? आप जरा समझिएगा, सावधान, ये हमारे आंख के नॉर्मल है कि नहीं है?
ये हमारी आंख के नॉर्मल है। अब मैं इस बुक को ऐसे घुमाता हूं, ऐसे घुमा देता हूं, यानी अब हमने इस बुक को ऐसे घुमा दिया, ऐसे घुमा दिया, क्या इसका एरिया चेंज हो गया? ऐसे थी, ऐसे घुमा दिया, क्या इसका एरिया चेंज हो गया? अब देखो, अब हम इसको देख रहे हैं, क्या हमारी आंख पे ये पूरा एंगल सबटेंड कर रहा है डेल्टा ओमेगा? अब बताइए, अगर मैं इसको ऐसे देख रहा हूं तो क्या अब ये डेल्टा ओमेगा आ रहा है? चेंज हुआ कि नहीं हुआ? अब कौन सा पार्ट हमा-, हमारे ऊपर एंगल सबटेंड कर रहा है? इस बुक को देखिए तो इतना पार्ट सबटेंड कर रहा है, नहीं कर रहा है। और ये पार्ट है क्या? इसका प्रोजेक्शन है, यानी ये डेल्टा ए कॉस थीटा है कि नहीं है? भाई अगर कोई ये लाइन है और इसको ऐसे आपने vector को किया तो ये प्रोजेक्शन होता था ना डेल्टा ए कॉस थीटा। तो अब हमारी आंख पे ये वाला पार्ट एंगल बनाएगा ना, तो अब एरिया की जगह हम क्या इस्तेमाल करेंगे? डेल्टा ए कॉस थीटा लिखेंगे नहीं लिखेंगे? समझ में आई बात? इसीलिए हमने यहां पर जब इसको थीटा एंगल से घुमाया है नॉर्मल से, तो हमने लिखा delta A cos theta upon R square. तो ये solid Angle समझ में आ गया। अब तीसरी बात, ये अभी गॉस साहब का खानदान है जिनका इस्तेमाल ये करेंगे, ये नोट करते रहो हल्का हल्का अपनी जानकारी के लिए। वैसे तो बुक में सब कुछ लिखा है, नोट्स भी आपके पास प्रोवाइड होंगे, इसको लिखते जाओ। ओके, अब जरा समझिएगा। Next, electric field. Electric field एक स्केलर क्वांटिटी है या vector क्वांटिटी है? Electric field is a vector quantity और स्केलर क्वांटिटी? Electric field एक vector क्वांटिटी है जिसकी डायरेक्शन प्लस से दूर माइनस की ओर होती है। ठीक है, जरा देखिए, ये electric फील्ड है। अगर कोई सरफेस इसके अंदर रखेंगे, अभी हम रखे थे थोड़ी देर बाद, किसी सरफेस को इसके अंदर हम रखें ऐसे, ये ए, ए एरिया वाला है, तो इससे 1 2 3 4 5 लाइंस पास हो रही हैं। तो जो नंबर ऑफ लाइंस पास होती हैं किसी सरफेस से, उसको हम कहते हैं electric Flux. क्या कहते हैं?
Electric flux. और electric flux is a counting of electric lines. Electric flux क्या होता है? इलेक्ट्रिक लाइंस की संख्या होती है, इसीलिए ये एक ऐसी क्वांटिटी होती है, स्केलर क्वांटिटी होती है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो हो गया डायरेक्शन जिसमें होती है, Electric Flux क्या हो गया? Number of electric lines passing through any surface. किसी सरफेस से कितनी इलेक्ट्रिक लाइंस पास हो रही हैं उसको हम कहते हैं Electric Flux. तो Electric Flux कैसी क्वांटिटी है? Vector क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी है? ये एक स्केलर क्वांटिटी है। अब जरा समझिएगा ये किस चीज से लिंक कर रही है। देखो ये इलेक्ट्रिक फील्ड था और ये सरफेस है, ये सरफेस है, इसको ऐसे रखा है, इसलिए ये चीज आपको हम दिखा रहे हैं, ये सरफेस रखा हुआ है, ये इसका इतना एरिया है, इससे इलेक्ट्रिक लाइंस गुजर रही हैं। अब सोच रहे होंगे असली में लाइंस गुजर जाती इससे तो क्या होता, तब तो हम ऐसे ऐसे कर जाते, वो तो मैं फर्जी बता रहा हूं। अब मैं इस अपने हाथ को ऐसे घुमाया, हमने ऐसे घुमाया, यानी अभी तो ये ऐसे रखा हुआ था, अब ये थीटा एंगल से घूम गया। क्या इलेक्ट्रिक लाइंस कुछ कम ज्यादा हुई? कम हो गए ना, एरिया तो चेंज नहीं हुआ, एरिया तो चेंज नहीं हुआ, लेकिन डायरेक्शन चेंज हो गई। यानी इलेक्ट्रिक लाइंस इस सरफेस के साथ जो एंगल बनता है उस पर डिपेंड करता है। दूसरी बात, यानी थीटा पर डिपेंड कर रहा है। दूसरी बात, हमने ये सरफेस रखा इसमें और इस सरफेस से 50 इलेक्ट्रिक लाइंस गुजर रही थी, हमने ये सरफेस रखा इसमें, इसमें 1000 इलेक्ट्रिक लाइंस गुजर रही थी, लाइंस उतनी है, इससे ज्यादा गुजर रही हैं, इससे कम गुजर रही हैं। क्यों भाई? इससे 50 लाइंस गुजर रही हैं, इससे 500 लाइंस गुजर रही हैं, 1000 लाइंस गुजर रही हैं। क्या चेंज हो गया? इसका एरिया चेंज हो गया। यानी अगर एरिया इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर कम ज्यादा कर दोगे तो इलेक्ट्रिक लाइंस उससे गुजरेंगी तो चेंज हो जाएगा। यानी Electric Flux किस पर डिपेंड करता है? एरिया पे डिपेंड करता है। ठीक है, तो, तो Electric Flux का फार्मूला क्या बताया गया कि किसी, देखिए दो प्रकार की डेफिनेशन होंगी, एक फिजिकल डेफिनेशन, एक मैथमेटिकल डेफिनेशन। फिजिकल डेफिनेशन क्या होगी कि किसी सरफेस से गुजरने वाली number of electric lines, that is called electric flux. जैसे आपके यहां झाड़ू लगाई जाती है, एक तो होती है तार वाली झाड़ू होती है, एक फूल झाड़ू होती है, दो झाड़ू होती है ना। आप किसी का मुंह खोला है और उसके मुंह में झाड़ू घुसेड़ दो तो, और घुसेड़ के बाहर भीतर करो या तो उसका मुंह ऐसे ऐसे करो, उसमें झाड़ू ऐसे ऐसे करो, क्या चेंज होगा? जब मुंह में झाड़ू घुसेड़ोगे तो जो उसकी सीखें होंगी वो ज्यादा घुसेंगी, बाहर निकालोगे कम हो जाएंगी, अंदर डालोगे ज्यादा हो जाएंगी। क्या चेंज हो रहा है?
नंबर ऑफ झाड़ू फ्लक्स नहीं मतलब <laughs> कह सकते हैं। तो, तो इलेक्ट्रिक लाइंस कम ज्यादा होना यानी फ्लक्स का चेंज होना, ठीक है। ये मतलब एग्जांपल दे रहा हूं, किसी झाड़ू गुजर मत देना, <laughs> किसी गुजर दिया बोले क्या कोई एक्सपेरिमेंट कर रहा था, सर ने कहा था, बोले मेरा एग्जाम्पल लिया था क्या, तो मैं तो ऐसे ही एग्जाम्पल दे रहा हूं, अलग की बात है, ये लिखिएगा नहीं एग्जाम्पल। तो देखिए electric Flux होता क्या है, किसी सरफेस को जरा समझिएगा, किसी सरफेस को, ये एक सरफेस है, इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा गया, ये इलेक्ट्रिक लाइंस इससे गुजर रही हैं, ये इलेक्ट्रिक लाइंस गुजर रही हैं, ठीक है, ये इलेक्ट्रिक लाइंस हैं, और इस सरफेस का पूरा एरिया ए है, और इस सरफेस के साथ electric Flux कितना पास हो रहा है ये निकालना है। तो इसमें हम करते क्या तरीका देखिए, इसका एक छोटा सा एरिया एलिमेंट लेते, एरिया एलिमेंट, उसकी एक डायरेक्शन होगी, डायरेक्शन क्या होती है सरफेस के नॉर्मली। तो ये इसका एरिया एलिमेंट है डीए, और ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, और ये इसके बीच एंगल थीटा है। तो जब इस छोटे से एरिया एलिमेंट से गुजरने वाले electric Flux की वैल्यू निकालोगे, electric flux <clears throat> passing through the small area element, small area element या सरफेस एलिमेंट, कुछ भी कर सकते हैं एलिमेंट। इसको हम देखिए electric Flux को फाई से लिखा जाता है, क्योंकि अभी मैग्नेटिक फील्ड भी पढ़ाया जाएगा तो यहां पर फाई ई लिख देंगे, और चूंकि आप स्मॉल वर्ड यूज कर रहे हो तो डी फाई यूज कर देंगे। फॉर्मूला होता है ई डॉट डी ए। इस छोटे से सरफेस से गुजरने वाला electric Flux निकल आया, यह फॉर्मूला होता है। अब पूरे सरफेस से निकालना है आपको, तो इस सब का सब सम कर दीजिएगा। तो electric flux through the entire surface, अगर पूरे सरफेस से निकालें तो इसको हम लिख देंगे फाई ई, और इसको हम इंटीग्रेट कर देंगे डी फाई ई को, और यहां पर ए लिख देंगे। क्यों लिखेंगे अभी हम समझा रहे हैं। तो ये फार्मूला हो गया phi E is equal to integrate, इसको सरफेस इंटीग्रल कहते हैं। डी फाई की वैल्यू होगी E dot D A, E dot D A को E D A cos theta लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा E D A cos theta. तो ई बाहर कर दो, कॉस थीटा बाहर कर दो, और ये होगा surface integral of D A. Surface integral का मतलब टोटल इंटीग्रेशन, टोटल इंटीग्रल मतलब total sum of the area, और total sum of the area कितना दिया है ए, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी ई ए कॉस थीटा। तो ये फ्लक्स का फॉर्मूला होगा phi is equal to E A cos theta. समझ आई बात?
जैसे अब मैं समझाने के लिए एक हेडिंग ही लिख देता हूं, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, एक हेडिंग ही हो जाएगी, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन बताने जा रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूशन। चलिए एक, एक तरीके से पिछली हेडिंग है ये, जिसको हमने नहीं पढ़ाया था, जानबूझ के नहीं पढ़ाया था, कोई जरूरत नहीं थी, लेकिन अब चूंकि इंटीग्रल समझाना है इसलिए हम इसको समझा रहे हैं। जरा समझिएगा, आपके पास एक इनफाइनाइट लेंथ का वायर है, इनफाइनाइट लेंथ का वायर है, इनफाइनाइट लेंथ, ठीक है। आपने इसको चार्ज दिया, कंडक्टिंग वायर है ये, आपने इसको चार्ज दिया, कैसे दिया वो एक अलग बात है। हमने एक, एक, एक प्लास्टिक का कुछ था, ऐसे रगड़ा हमने, कांच का रगड़ा, और ऐसे छुआते गए इसको और इसको चार्ज देते गए। ये चार्ज पूरे वायर में फैल जाएगा, नहीं फैल जाएगा। अब हमने आपसे कहा बताओ हमने इसको कितना चार्ज दिया, तो आप क्या करोगे, आप क्या करोगे, इसको पूरे वायर में सीढ़ी लगा के चढ़ जाओगे, पूरे वायर में नापोगे, एम्पियर इतने, इतने कुलाम, इतने कुलाम, और जोड़ के हमको बताओगे आकर के, कैसे निकालोगे? <clears throat> तो नहीं निकाल सकते आप। तो क्या करेंगे आप, आप एक छोटी सी लेंथ आप लेंगे डीएल, और आप कहेंगे छोटी सी लेंथ में हमने चार्ज दिया है डीक्यू, तो ये डीक्यू हो जाएगा very small charge in very small length. और टोटल लेंथ के लिए हम क्या करेंगे, इसको इंटीग्रेट कर देंगे, तो टोटल चार्ज मिल जाएगा हमको। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? इंटीग्रल मतलब सिग्मा होता है। अब आपने इसका इंटीग्रल लेंथ के ऐलान किया है, तो यहां पर लिख देंगे एल, इसको कहते हैं लाइन इंटीग्रल। इस इंटीग्रल का नाम क्या है, लाइन इंटीग्रल। फार्मूला जो लगेगा इंटीग्रेशन का वही लगेगा जो आप पढ़ेंगे मैथमेटिक्स में, केवल लिखने का फिजिक्स में तरीका अलग-अलग है, ठीक है। इसे अदा होती है, अदाएं अलग-अलग है, तो ये, ये चार्ज की अदा है। तो पहली बात समझ में आ गई, लाइन इंटीग्रल क्या होता है। हाँ हाँ बोलते रहिए। जैसे कोई कहानी नहीं सुनाता, एक राजा था, हूं, उसके चार रानियां थे, हूं, उसके पांच लड़के थे, हूं। अब हूं नहीं कहेंगे तो कहानी वाला सो जाता है, इसलिए यस। अब इतना भी हूं नहीं कि वो कहानी पूरी, सेंटेंस पूरा नहीं हूं हूं हूं, ऐसा भी नहीं होता। अब जरा समझिएगा, अब हमने क्या किया, एक इनफाइनाइट एरिया का सरफेस लिया, <clears throat> इनफाइनाइट एरिया का हमने इसको चार्ज दिया, चार्ज इसके टोटल एरिया में फैल गया। हमने कहा अर्णव साहब कितना चार्ज इसका हुआ, उन्होंने इसका एक छोटा सा एरिया एलिमेंट लिया और उन्होंने कहा यहां पर चार्ज डीक्यू है, तो इसका नाम डीक्यू कर दिया और बाद में इनको इसको इंटीग्रेट कर दिया, टोटल चार्ज मिल गया। क्योंकि टोटल एरिया का चार्ज मिला, इसी को इन्होंने यहां ए लिख दिया, ये एरिया इंटीग्रल कहलाता है या सरफेस इंटीग्रल कहलाता है। एरिया अच्छा नहीं लग रहा है, सरफेस इंटीग्रल कहलाता है, पर लिखने का तरीका अलग है बस। समझ में आ गया। तीसरा केस, आपको हमने एक सॉलिड दिया और उसका वॉल्यूम बहुत इनफाइनाइट था और हमने उसको चार्ज किया। हमने आपसे कहा भाई इसकी, इसका बताइए कि चार्ज कितना है। आपने छोटा सा वॉल्यूम लिया और वॉल्यूम का चार्ज निकाला डी क्यू, उसको इंटीग्रेट कर दिया, यहां वी लिख दिया, टोटल चार्ज मिल गया। इसको आप कहेंगे वॉल्यूम इंटीग्रल, वॉल्यूम इंटीग्रल। चौथी बात एक और है कि अगर ये चार्ज किसी सरफेस के अंदर क्लोज है, बंद है, तो यहां पर हम एक गोल बना देंगे डी क्यू, इसको कहेंगे क्लोज इंटीग्रल। तो ये चार प्रकार के इंटीग्रल हैं जिनका इस्तेमाल फिजिक्स में कहीं-कहीं किया जाता है, तो इसमें कंफ्यूज मत होइएगा। इसको चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन लिख करके ये नोट कर लीजिए और आपकी जानकारी के लिए भी हो जाएगा और एक हेडिंग भी हो जाएगी, नोट करिए इसको। <clears throat> अभी देखिए, इसके पहले वाले में हमने एक प्लेन शीट को चार्ज दिया था, फ्लक्स निकाला था और फ्लक्स में हमने यहां ए लिखा था, तो वो सरफेस इंटीग्रल था, मतलब टोटल एरिया से पास होने वाला हमने फ्लक्स निकाला है। हो गया। अच्छा, अब जरा देखिए, अब गॉस के नजदीक हम पहुंच गए हैं। अभी उनके अलग-अलग सिपह सालारों को हम चित करते हुए जा रहे हैं। होता नहीं जब किसी वो जो डॉन होता है उस तक पहुंचने के लिए उसके बाहर बैठे होते हैं ना सब, उनको मारते हुए जा रहे हैं। अब गॉस साहब के पास पहुंचने वाले, थोड़ा सा और अंतर। अब जरा देखिएगा, अभी मैं बात electric Flux की कर रहा था, हमने फॉर्मूला बताया E D A cos theta. अब जरा देखिए, यहां पर एक चार्ज है <clears throat> और इसके चारों ओर इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसके चारों ओर इलेक्ट्रिक फील्ड है और एक सरफेस जिस जो कि उटपटांग टाइप का था उससे ये फ्लक्स गुजर रहा है। ज्यादा और क्लोज कर दो, कोई दिक्कत नहीं, बंद कर दीजिएगा। तो अब लफड़ा क्या यहां पर है, हम कहेंगे इस ऐसे भी चार्ज निकल रहा है चारों तरफ, चलिए इधर चारों तरफ कर देते, ठीक है। हमने कहा बताओ कितना फ्लक्स पास हो रहा है, इलेक्ट्रिक लाइंस गुजर रही नहीं गुजर रही हैं, इलेक्ट्रिक लाइंस गुजर रही ना। हमने कहा इसे कितना फ्लक्स पास हो रहा बताओ, जरा समझिएगा। अगर मैं इस जगह की बात करूं तो यहां पर ये एरिया एलिमेंट, ये इलेक्ट्रिक फील्ड, ये एंगल थीटा वन। इस जगह की बात करूं तो ये area element D A two, ये इलेक्ट्रिक फील्ड, ये थीटा टू। क्या देख रहे हैं आप, हर जगह थीटा चेंज हो रहा है या कांस्टेंट है?
हर, अब हम फ्लक्स निकालें कैसे? चलिए एरिया तो हम सेम कर देंगे, D A D A D A D A. क्या आप थीटा चेंज, चेंज हो रहा कैसे कैलकुलेट करेंगे आप? तो आप या तो हर जगह आप थीटा मेजर करिए और टोटल फ्लक्स निकाल के ऐड कर दीजिए, एक तो ये तरीका होता है। क्या हर जगह थीटा मेजर हो सकता है? आपने एक हजार जगह मेजर किया, अब मान लिया उसमें तो एक हजार एक जगह चेंज हो रहा है, तो आप ये कैलकुलेट नहीं कर सकते। कर सकते हैं? हम तो कर सकते हैं, इसलिए नहीं कि एक Solid Angle का कॉन्सेप्ट लेके हम कर सकते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली थीटा मेजर करना संभव नहीं है, नहीं है ना। तो यहां पर हम थीटा क्या करेंगे जरा समझिएगा। जो इलेक्ट्रिक लाइंस होंगी ना उनको बंद करना है, इलेक्ट्रिक लाइंस को बंद करना है, तो उससे इलेक्ट्रिक लाइंस गुजरेंगी। हम एक ऐसा सरफेस लेंगे जिसमें या तो थीटा चेंज ना हो रहा हो, हर जगह सेम हो, काम चल जाएगा, या उस सरफेस के चार पांच टुकड़े कर दें और उन चार पांच टुकड़ों में से electric lines, sorry electric area, क्या बोल रहा हूं, <clears throat> चार पांच टुकड़े कर दें उस सरफेस के, और ऐसे टुकड़े कर दें कि थीटा वहां हर एक टुकड़े के लिए कांस्टेंट हो। जैसे जरा समझिएगा, हम कहना कुछ और चाहते हैं, गॉस थ्योरम तक पहुंचना चाहते हैं, इसलिए उसी को समझाने के लिए ये ड्रामा बता रहे हैं। देखो ध्यान से, जैसे ये चार्ज यहां रखा हुआ है, अगर यहां से इलेक्ट्रिक लाइंस गुजरी हैं, ऐसे मैं चार पांच लाइंस लेता हूं, ये इलेक्ट्रिक लाइंस गुजरी, अगर मैं इसको एक स्फीयर से बंद कर दूं, एक स्फीयर ले लूं और ऐसे बंद कर दूं, तो बताइए हर जगह जो एरिया एलिमेंट होगा वो नॉर्मली आउटवर्ड होगा और इलेक्ट्रिक फील्ड भी नॉर्मली आउटवर्ड है, तो क्या हर जगह थीटा जीरो है कि नहीं है? <clears throat> हर जगह थीटा जीरो आ रहा है। दूसरा एग्जाम्पल, हमारे कमरे में इलेक्ट्रिक लाइंस ऐसे पास हो रही हैं, ऐसे माले गुजर रही हैं, ये इधर से जाती है इधर जाती है। हमने कमरे के चार सरफेस कर दिए, चार है कि छह सरफेस, छह सरफेस कर दिए। अब ये इलेक्ट्रिक लाइंस हैं, ये वाली जो दीवार है वो उसका एरिया एलिमेंट बाहर की तरफ, इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर की तरफ, थीटा जीरो हो गया। ये वाली जो दीवार है उसका एरिया एलिमेंट बाहर की तरफ, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर की तरफ, थीटा 180 हो गया। ये वाली दीवार है उसका एरिया, छत है उसका एरिया बाहर की तरफ, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर, थीटा 90 हो गया।
सामने की दीवार है, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर, area vector इधर। अच्छा, सोच रहे होंगे मेरी नाक में घुसेड़ दें जाकर के, नाक आपकी दूर है, चिंता मत करिएगा, वैसे भी मास्क लगाए होगे। ऐसे area vector इधर, थीटा 90 हो गया, नीचे वाली जो फर्श है थीटा इधर 90 हो गया। तो हमने क्या किया, अपने कमरे के द्वारा इस इलेक्ट्रिक फील्ड को बंद किया। कमरे के छह सरफेस थे और छह सरफेस में छह जगह थीटा चेंज हुआ, निकाल लिया हमने। तो या तो हम इस इलेक्ट्रिक फील्ड को ऐसे बंद करेंगे जिसमें थीटा हर जगह कांस्टेंट रहे, या ऐसे बंद करेंगे जिसमें कि कुछ जगह कांस्टेंट रहे। पांच जगह चेंज हो रहा, पांच जगह निकालेंगे, दो जगह चेंज हो रहा, दो जगह निकाल लेंगे, हर जगह चेंज होगा तो नहीं निकाल पाएंगे। समझ में आई बात? ये कॉन्सेप्ट समझ में आया? ठीक है। <clears throat>